तुम सोचते तो रोज रोज हो पर उनमें से करते क्या क्या हो यही तुमारा फ्यूचर डिसाइड करेगा कहते हैं हर चीज की सुरुवात सोच्छे होती है इसलिए अगर किसी चीज का सुरुवात बड़ा करना है तो सबसे पहले बड़ा सोचना सुरू करो कुछ लोगों की सोच तो इतनी छोटी होती है कि अगर कहीं पे वो अपनी किस्मत की बाते भी करेंगे तो बोलेंगे कास मुझे रास्ते में 2000 का नोट मिल जाता तो मज़ा ही आ जाता अरे यार अगर सोचना ही है तो 2,00,00,00 के बारे में सोचो न सोचने का कोई पैसा तो नहीं लगता न बट अब कुछ लोग ये बोलेंगे कि भाई साफ रास्ते में 2000 के नोट मिलने का चांस जादा है 2,00,00,00 के लिए मैं एक लाइन कहना चाहूँगा कि अगर तुम रास्ते में 2,00,00,00 के बारे में नहीं सोच सकते तो क्या तुम अपने बड़े फ्यूचर, बड़े ड्रीम्स को पूरा करने के बारे में सोच पाओगे मुझे तो लगता है तुम उस समय भी यही सोचोगे कि छोचे ड्रीम्स को पूरा करने का चांस जादा है और बड़े ड्रिम्स को पूरा करने का चांस बहुत ही कम है That means probability कम है उसका Actually ये मुझे बताने की जरूत नहीं है पर ये तुम्हें सोचने की जरूत है कि तुम कैसे कुछ बड़ा सोच सकते हो और अपनी जिंदगी में कुछ बड़ा कैसे हासिल कर सकते हो पर दोस्त एक बात याद रखना तुम्हें बड़ा सोचने के लिए अपने आपको फोर्स नहीं करना है Remember once again तुम्हें बड़ा सोचने के लिए अपने आपको फोर्स नहीं करना है कि जबर्जस्ती या खुद को फोर्स करके बड़ा सोचो तुम्हें ये देखना पड़ेगा कि तुम जो कुछ भी सोच रहे हो, क्या वो पाने के बाद, वो बनने के बाद तुम सैटिफाइड रहोगे No matter कि तुम्हारा ड्रीम कितना छोटा है या कितना बड़ा है अगर तुम्हारा ड्रीम कहीं पे जॉब करके monthly 30,000 कमाना है और उसे अगर तुम पाने के बाद सैटिफाइड हो जाओगे तुम्हें ये नहीं कहूंगा कि तुमको कुछ बड़ा सूचनी की ज़रूत है तुमको अपने उस काम पे फोकस करने की ज़रूत है बस एक लाइन मत भूलना कि जो हासिल करना है उसकी लिए हासल करना ही है बस अपने आप से ये पूछते रहना कि जो मैं सोच रहा हूँ क्या वो मिलने के बाद वो बनने के बाद मैं सैटिफाइड रहूंगा अगर आइनसर यस आता है तो लगा दो अपना जीजन जिस काम में तुम्हारा दिल लगता है और अगर आइनसर नो आता है तो रिमेंबर वान थिंग बैनिट्स डाउट चूज दचेंज तो आज से ही तुम अपना सोच बदलो और ये डिसाइड करो कि मुझे क्या करना है और उस चीज को सिर्फ सोचते मत रो बल्कि इस मट्रियर वर्ल्ड में इस फिसकल वर्ल्ड में उसकी सुरुवात करो दोस्त एक सीज याद रखना सक्सेस कोई छोटा सफर नहीं होता ये बहुत लंबा सफर होता है और जिस तरह मोटर वेकल से लंबा सफर तैय करने के लिए एक से अधिक पिट्रोल पम पे जाना पड़ता है फ्यूल भराने के लिए उसी तरह आज में तुमारे दिमाग में तुमारे स्टाटप के लिए मैंने फ्यूल भर दिया है पर ये फ्यूल जादे दिन तक चलने वाला नहीं है दोस्त पर मैंने क्या आपने में कभी ये नहीं सुना होगा कि किसी के गाड़ी में फ्यूल खतम होने के बाद वो अपना गाड़ी छोड़के चला जाता है तो हम क्यों अपने अंदर की motivation, inspiration, dedication के कम होने के बाद अपने dreams को, अपने goal को, अपने सपनों को छोड़के चले जाती है तो सवाल ये है कि अगर तुम्हें कार को रास्ते में नहीं छोड़ सकते fuel की वज़ा से तो अपने इन सपनों कैसे सोड़ सकते हो छोटी-छोटी muskulों की वज़ा से और जब तुम्हारे अंदर का fuel खतम हो जाए तो उसको भरने का भी इंतिजाम है और वो इंतिजाम motivational video भी हो सकता है तुम्हारा सिर्फ एक minute का startup भी हो सकता है और तुम्हारे बीते हुए लमों की वो बाते भी हो सकती है जो लोग तुमको कहा करते थे कि तुम अपने जिंदगी में कुछ करने ही पाओगे अनिधिंग जो कुछ भी है वो तुमको ही सोसना पड़ेगा जोकि कर सपने तुम्हारे हैं तुसे पूरा करने का जिम्मेदारी भी तुम्हारी होनी चाहिए जोग साय झाल दुम्हारी होनी तुम्हारे है वाधगे वाधगेव था शुम्हारे माधगे जोड़ाinga का उत्वटी अड़े हैं टेल वाधगेश धने वाधगेव ड्यूबध दूरे चाहना झाल झाल